हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका stereochemistry के नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में। अब आपके पास ये एक कंपाउंड है, इस कंपाउंड में आपको फर्स्ट एंड फोर्थ पोजीशन पर जो stereochemistry आपको मेंशन है उनका आपने क्या बताना है, एब्सोल्यूट कॉन्फ़िगरेशन बताना है, राइट। तो फटाफट से कर लेते हैं। यहाँ पे बेसिकली क्या होगा, सी एच थ्री होगा, बट आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है, यहाँ पे ये वाली जो शेड बना रखी है ना, ये अबव द प्लेन की है, तो यहाँ पे जो ग्रुप प्रेजेंट होगा वो कहाँ पे अबव द प्लेन होगा, वो होगा हाइड्रोजन। और ये जो सी एच थ्री है ये बिलो द प्लेन होगा, तो ये यहाँ पे इस प्रकार से बिलो द प्लेन है। बस यहीं पे आपको थोड़ा संभल के चलना था और इतना अगर आपने कर दिया तो अब तो फटाफट से आप नंबरिंग स्टार्ट कर दो। तो फर्स्ट प्रायोरिटी मिलेगी इसको, सेकंड प्रायोरिटी किसको मिलेगी बच्चों, इस वाले कार्बन को या फिर इस वाले कार्बन को। देखो इस वाले कार्बन पे है दो हाइड्रोजन एटम, जबकि इस वाले कार्बन पे क्या है बच्चों, दो सी एच थ्री ग्रुप लगे हुए हैं। तो यानी कि इस कार्बन से हमारे one two three three hydrogen attached है, इस वाले कार्बन से केवल दो ही हाइड्रोजन अटैच्ड है, ठीक है। तो एटॉमिक नंबर तो कार्बन का ज़्यादा होता है, तो सेकंड प्रायोरिटी इसको मिलेगी एंड थर्ड प्रायोरिटी मिलेगी इस वाले को, राइट, एंड फोर्थ प्रायोरिटी यहाँ पे इस वाले एटम को। तो अगर हम यहाँ पे देखते हैं तो किस प्रकार से हमारा आंसर आ जाएगा, one two and three, right. तो वन टू थ्री इस प्रकार से, यानी कि इसका आ जाएगा एस, राइट। और ये जो फोर्थ है वो बिलो द प्लेन है, तो बिलो द प्लेन वाला है तो एस का एस ही रहेगा, यानी कि फर्स्ट वाली पोजीशन का वो निकल के आ गया एस कॉन्फ़िगरेशन। अगर फोर्थ वाली पोजीशन की बात करें यहाँ पे तो इस पे नंबरिंग स्टार्ट करते हैं, तो फर्स्ट किसको मिलेगा भाई, फर्स्ट मिलेगा इस वाले को जो अबव द प्लेन है, क्योंकि इस कार्बन पे भी दो हाइड्रोजन है, इस कार्बन पे भी दो हाइड्रोजन, लेकिन यहाँ पे फिर से तीन कार्बन एटम अटैच्ड है, तो फर्स्ट इसको मिल गया। सेकंड किसको मिलेगा, इस वाले को, क्योंकि इसके नेक्स्ट वाले कार्बन पे ऑक्सीजन है, इसके नेक्स्ट वाले कार्बन पे हाइड्रोजन प्रेजेंट है, तो सेकंड इसको मिलेगा एंड थर्ड मिलेगा इसको, फोर्थ मिलेगा यहाँ पे ये, राइट। तो वन टू थ्री एंड फोर्थ, तो वन टू थ्री इस प्रकार से आएगा, तो वन टू थ्री ये आ जाएगा आर, लेकिन ये आर नहीं होगा क्योंकि अबव द प्लेन है, तो ये क्या होगा बच्चों, एस होगा। तो यहाँ पे जो कॉन्फ़िगरेशन निकल के आ गया वो भी क्या आ गया बच्चों, one S and four S. तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा one S and four S, one S and four S, यानी कि ऑप्शन नंबर फोर इसका राइट आंसर हो जाएगा।